हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूं आज आपके लिए Class 8th Honeydew का Chapter 9, नाम है the great stone face part 1। Writer है नेथेनियल HAWTHORN महोदय। तो आपको पहले बता दूं इस वीडियो में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, ताकि कंफर्म रहें आप कि आपको इससे ज़्यादा कहीं इन्फॉर्मेशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी, हेल्प बुक देखने की ज़रूरत नहीं होगी, किसी और वीडियो को कहीं बुक में जा करके कुछ की कुछ और कोशिश करने की, ढूंढने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो इत्मीनान से आराम से बैठ जाइए, स्किप मत करिएगा वीडियो को, लास्ट तक देखिएगा, आपको क्या-क्या मिलने वाला है वो सुनिए। सबसे पहले हम बात करेंगे अबाउट द राइटर महोदय के बारे में, हल्का सा इंट्रोडक्शन 10 सेकेंड का, देन आफ्टर हम डिस्कस करेंगे ये जो आपका स्टोरी है वो किस बुक से ली गई है, कब लिखी गई थी। देखिए ये ऐसी कुछ चीज़ें होती है ना, वो जो इम्पोर्टेंट होता है, जो सब लोग नहीं जानते, आपके क्लास में बच्चे नहीं जानेंगे, इवन, अ, कुछ हद तक टीचर्स भी नहीं जान पाते हैं, क्योंकि उनको सिर्फ पढ़ाना होता है स्टोरी को, वो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते। और वो शायद इसलिए नहीं जाते क्योंकि आप अभी छोटे क्लास में हो, Class 8th में हो, तो उनको लगता है कि भाई बच्चे को ज़्यादा बताना सही नहीं है। फिर भी मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा, क्योंकि शुरुआत भले आपकी Class 8 से हो, यहाँ पर आप अभी 8th में हो, बट ये है कि अभी से आपका माइंड शार्प होगा, अभी से आप कुछ एक्स्ट्रा जानोगे, तो जाहिर सी बात है कि आपके माइंड में हमेशा एक्स्ट्रा जानने की कोशिश होगी। वरना आपको अभी केवल एक्सप्लेन कर दूं मैं तो आपको सिर्फ एक्सप्लेनेशन से मतलब होगा, परीक्षा में सिर्फ उतना ही आप पढ़ोगे जितना पास होने से मतलब है आपको, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सोचोगे नहीं उसके बारे में। बट यहाँ आपको बता दूं मैं कि आपको एक्स्ट्रा जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि जानकारी कभी भी बेकार बर्बाद नहीं जाती। तो कुछ तो एक्स्ट्रा हो जो आपके दोस्त, आपके साथी, आपके क्लासमेट नहीं जानते हैं। तो हम बात करेंगे उनके बारे में और फिर उसके बाद बात करेंगे स्टोरी को डिटेल में कंफर्म करेंगे, लाइन बाय लाइन, जैसे आपको लगेगा कि आप स्टोरी को पढ़ रहे हो बुक से। समरी भले है लेकिन डिटेल आपको मिलेगी, वो भी इमेज के माध्यम से, ताकि आपको आसानी से ये स्टोरी समझ में आ जाए। यहाँ तक आपके बुक में जो क्वेश्चंस है ना लास्ट में इस स्टोरी के, वो आपको Solution के रूप में आपको दूंगा मैं इस स्टोरी के लास्ट में, यानी कि वीडियो के अंत में आपको Solution भी मिलेगा। तो आप आराम से बैठ जाइए, चलते हैं स्टोरी के राइटर के बारे में बात करने। ये है राइटर, 1804 में पैदा हुए थे, 1864 में, यानी कि 60 साल तक इनकी आयु थी लगभग। ये एक अमेरिकन नॉवेलिस्ट हैं, ये नॉवेल लिखा करते थे महोदय। अलावा इसके ये डा-, डार्क रोमांटिक लिखा करते थे और शॉर्ट स्टोरी राइटर भी थे। डार्क रोमांटिक से मतलब ये है कि ऐसा रोमांस जो जादुई हो, जो काले जादू के साए में हो, जो डार्कनेस जहाँ पर हो, जहाँ थ्रिलिंग हो, जहाँ पे सस्पेंस हो, कुछ ऐसा रोमांस ये लिखा करते थे महोदय। तो चलते हैं इसके बाद हम बात करने उस बुक के बारे में जिस बुक का पार्ट है ये आपका लेसन। साफ साफ देखिएगा ध्यान से, यहाँ लिखा हुआ है the great, the great stone face, ठीक है, यहाँ मैंने लिखा हुआ है द ग्रेट, पूरा नाम है इस बुक का the great stone face and other tales of the white mountains, जो कि 1889 में यानी 1889 में ये लिखा गया था बुक, जिस बुक का नाम ये है the great stone face and other tales of the white माउंटेन, माउंटेन्स, ठीक है। तो इसी का, इसी का पार्ट है आपका चैप्टर नंबर 9 और चैप्टर नंबर 10, ठीक है, इसका पार्ट। और ये कब लिखा गया? 1889 को पब्लिश हुआ, सॉरी लिखा नहीं गया, पब्लिश हुआ, इस तारीख को पब्लिश हुआ ये अमेरिका में। तो चलते हैं हम स्टोरी को कंफर्म करते हैं। ये है ग्रेट स्टोन फेस। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, वो इसलिए बता रहा हूँ तो क्योंकि बताना जरूरी है। यहाँ पे आप इस फेस को देख रहे हो, ये एक ग्रेट स्टोन का फेस है, एक महान पत्थर का चेहरा है। आपको कभी लगता नहीं कि आपने कभी दीवार को, कभी, आ, पेड़ पौधों को, कभी आकाश में, कभी बादलों को, कभी अपने, आ, कुछ चीज़ों को जो आपने बैग में रखा हुआ है, कॉपी किताब में, कभी आपको लगा नहीं कि, कि आपको कभी कुछ उभरता हुआ चेहरा दिख रहा है? कुछ समय के लिए आपको लगता है कि आकाश में घोड़ा दिख रहा है आपको, आपको दिख रहा है कि हाथी दिख रहा है, आपको कहीं दीवार पर लगता है कोई जानवर, कोई इंसान आपको लगता है, बट वो कुछ देर के बाद वो डिसअपियर हो जाता है, वो गायब हो जाता है। आपने कभी फील किया होगा ऐसा? अगर नहीं किया होगा तो लाइफ में आप करोगे ज़रूर। तो ऐसा कभी फील होता है, लेकिन वो डिसअपियर हो जाता है समय के साथ साथ। बट यहाँ पे, यहाँ पर भी वैसा ही है, यहाँ पर भी, आ, सब लोगों को फील होता है कि वहाँ पर एक चेहरा है। वैसे तो नॉर्मली जो हम देखते हैं वो हमें सिर्फ फील होता है, बट यहाँ गांव वालों को ही फील हो रहा है, ठीक है। तो ये चेहरा जो है और हम जो देखते हैं वो चेहरे में कुछ अंतर है। इसके पीछे कुछ भविष्यवाणी की गई है। हमारे वाले जो चेहरा हम देखते हैं नॉर्मली उसके पीछे कुछ ऐसी कोई बात ही नहीं होती है। तो, तो ये ध्यान दीजिएगा कि जैसा चेहरा हम देखते हैं वैसा ही यहाँ पर भी दिखाई देता है, बस थोड़ी सी कहानी अलग है यहाँ पर। एक और चीज़ बताऊँ मैं कि जो ये कहानी है वो एक ऐसे गांव की है जो घाटी में बनी हुई है, जो वैली में बनी हुई है, जो पहाड़ों के बीच में बनी हुई है, ठीक है। और गांव में बहुत सारे लोग रहते हैं, लेकिन जो मेन कैरेक्टर है इस स्टोरी का वो एक छोटा सा बच्चा है, ठीक है, जिसका नाम अर्नेस्ट है। मैं लेकर चलूँ आपको स्टोरी में और फिर बताऊँ अर्नेस्ट कौन है। ये है स्टोरी की कहानी, शुरू करते हैं हम। ये छोटा बच्चा Ernest, E R N E S T, Ernest है, और ये इसकी माँ है जो बैठी हैं बगल में, ठीक है। तो अर्नेस्ट मेन मेजर कैरेक्टर है। आप पढ़ाते चलूँगा, आपको कैरेक्टर इसका याद आ जाएगा कि क्या, अ, रोल प्ले करता है ये बच्चा इस कहानी में। एक दोपहर की बात है, एक औरत जो अपने बच्चे को लेकर के अपने कुटिया के दरवाजे पर, कुटिया कह सकते हो, झुग्गी झोपड़ी कह सकते हो, घर कह सकते हो, दरवाजे पर बैठी थी। वे दोनों पत्थर के इस बड़े चेहरे को बड़े ध्यान से देख रहे थे और इसके बारे में बात कर रहे थे। धूप बहुत चमकीली थी और ये पत्थर बहुत अच्छे तरीके से साफ-साफ इन्हें दिखाई दे रहा था। बच्चा अपनी माँ से उस चेहरे के बारे में पूछता है। पत्थर का महान चेहरा जो है वो हजारों, अ, लोग वहाँ रहते हैं और उसे देख चुके हैं। प्रत्येक व्यक्ति जो है पत्थर के उस महान चेहरे से परिचित था। यह प्रकृति का काम था। लोगों ने कहा कि यह प्रकृति का देन है, प्रकृति ने इसको ऐसा बनाया है, तभी तो हम इसे देख पा रहे हैं कि पत्थर में मानव की आकृति आ चुकी है।
एक साथ सटी हुई कुछ विशाल चट्टानें कुछ दूरी से एक मानवीय चेहरे की आकृति जैसी दिखाई पड़ती थी। लगता था वो सजीव हैं। जब कोई, मान लो आप दूर से देखते हो तब तो वो साफ साफ दिख रहा था, जब कोई दूर से देखता तो वो मानवीय चेहरा प्रतीत होता, लगता कि वो मानवीय चेहरा है, मानव की तरह दिख रहा है वो। पर जब कोई बंदा नज़दीक चला जाता इस तरीके से एकदम नज़दीक, तो वो चेहरा गायब हो जाया करता था, वहाँ चेहरा दिखाई ही नहीं दिया करता था। कुछ ऐसा राज था वहाँ पर। विशाल चेहरा जो था, जो वो भव्य चेहरा था, अर्नेस्ट की तरफ देख करके मुस्कुराता था। अर्नेस्ट को ऐसा लगता था, बच्चे को लगता था कि वो चेहरा मुझे देख करके मुस्कुरा रहा है। और वो चेहरा, वो जो फेस था, जो ये विशालकाय पत्थर का फेस था, वो बहुत दयालुतापूर्वक उस बच्चे को देखा करता था। बच्चे को ऐसा लगता था, हालांकि वो हंस रहा है नहीं हंस रहा है, बट ऐसा बच्चे को लग रहा था। अर्नेस्ट की जो माँ थी, अर्नेस्ट अपनी माँ से उसके बारे में बात करता है और बात करते हुए कहता है कि उसकी, मुझे माँ, मुझे उसकी स्वीट आवाज़ सुननी है। वो मुझे देखता है, मैं उसे देखता हूँ, मुझे अच्छा लगता है वो देख करके हंसता है मुझे, लेकिन मैं उसकी मधुर प्यारी सी आवाज़ को सुनना चाहता हूँ। वह उस प्रकार के चेहरे वाले व्यक्ति को देखना चाहता था। वो कहता है कि मुझे इस, जिस तरीके से इसका चेहरा है ना, उसी तरीके से किसी व्यक्ति का चेहरा मुझे देखना है जो इसी के प्रकार का हो। क्या मैं उसे देख पाऊँगा? क्योंकि मैं उसे, उससे प्रेम करना चाहता हूँ, मैं उससे बातें करना चाहता हूँ। माता ने, उसकी माँ ने उसे कहा, बेटा इसके पीछे ना एक प्रोफेसी है, एक भविष्यवाणी है, तुम्हें शायद याद नहीं क्या? अर्नेस्ट ने पूछा, माँ मुझे बताओ वो भविष्यवाणी के बारे में, मुझे भविष्यवाणी के बारे में जानना है। माँ ने उस भविष्यवाणी के बारे में बताया जो उस पत्थर से रिलेटेड था। माँ ने बताया कि यहीं आसपास के एक बालक का जन्म होगा, यानी यहीं आसपास के घाटी में किसी गांव में एक ऐसे बालक का जन्म होगा जो अपने समय का महानतम बालक होगा, उदारतम व्यक्तित्व वाला व्यक्ति होगा वो, और बड़ा होने पर उसका चेहरा पत्थर के इस महान चेहरे के समान दिखाई देगा। हालांकि लोगों ने बहुत समय उस व्यक्ति की प्रतीक्षा की कि कोई व्यक्ति ऐसा पैदा हो जिसका चेहरा इस महान पत्थर की तरह हो, लेकिन फिर भी कोई भी व्यक्ति इस प्रकार के चेहरे वाले व्यक्ति को देख नहीं सका, क्योंकि ये भविष्यवाणी बहुत साल पहले की गई थी और लोग यही विश्वास करते थे कि कोई व्यक्ति ऐसा होगा जो इसी के चेहरे जैसा होगा और वो बहुत महान होगा, बहुत प्रभावशाली होगा, दुनिया में उसका बहुत नाम होगा, लेकिन अभी तक कोई देख नहीं पाया था। तब अर्नेस्ट कहता है, माँ मुझे देखना है, मैं देख पाऊंगा ना, मैं जीवित रह पाऊंगा ना तब? माँ चूंकि स्नेह ममतामयी होती है, माँ ने अपने बेटे को, जो बेटे के चेहरे पर एक रौनक थी, वो नहीं चाहती थी कि वो इस रौनक को ख़त्म कर दे उल्टा कह के, क्योंकि जाहिर सी बात है कि क्या पता जब कई साल से लोग जो है वो नहीं देख पाए ऐसे चेहरे को, मर गए, और चूँकि भविष्यवाणी हज़ारों साल पहले की गई थी तो क्या पता ये बालक जो है वो जिंदा भी रहे या ना रहे, और ये चेहरा अभी हो भी ना, यानी ऐसा आदमी पैदा हो भी या ना भी। लेकिन माँ ये आ, नहीं कहना चाहती थी कि नहीं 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 तुम नहीं देख सकते उसको, पता नहीं तुम्हारे मरने के बाद पैदा हो वो कि ना हो। इसलिए माँ ने उसे कहा हाँ बेटा बिल्कुल, क्यों नहीं, तुम देख सकते हो। तो माँ अपने हंसमुख चेहरे वाले बच्चे को निराश नहीं करना चाहती थी। अर्नेस्ट ये कहानी हमेशा याद रखता है, कभी नहीं भूलता है। उसके दिमाग में हमेशा ये कहानी ना घर कर गई थी। वह एक सहायता करने वाला और हंसमुख बच्चा बन गया था। वो अपने माँ के कामों में हाथ बटाया करता था। इस तरह से प्रसन्नचित्त और विचारमग्न बच्चा बड़ा होकर के मृदुवाणी बोलने वाला और शांत बच्चा बन गया। उसका कोई टीचर नहीं था, वहाँ गांव पे कोई टीचर भी नहीं था। वह उस ग्रेट स्टोन फेस को अपना टीचर बना लिया। अपने कामों को करने के बाद जब वो अपना काम कर लेता तो उसके बाद वो दिन भर उसे निहारता रहता और उसके कहानी को याद करता, उसके भविष्यवाणी को याद करता कि माँ ने कहा था कोई चेहरा होगा जो इस तरीके का होगा। तो जब पढ़ता तो भी निहारता, पढ़ाई या काम पूरा करके जब भी बैठता तो उस चेहरे को निहारता और कहता कि वो चेहरा मुझे देख रहा है, वो चेहरा मुझे देख करके हंस रहा है। इस तरह से बच्चे का जो समय है वो बीतता जाता है। उस वक्त गांव और घाटियों में एक अफवाह फैली हुई थी, एक र्यूमर, यहाँ लिखा है र्यूमर, र्यूमर एक अफवाह फैल गई थी उस गांव में, उस घाटी वाले गांव में। अफवाह क्या थी? अफवाह ये थी कि बहुत साल पहले एक गैदर गोल्ड नामक व्यक्ति रहता था। आप अगर यहाँ देखें तो आपको मिलेगा गैदर गोल्ड, ये है लिखा हुआ G A T H E R G O L D, Gather Gold. तो एक व्यक्ति ऐसा था बहुत साल पहले कि जो गैदर गोल्ड व्यक्ति जो था वो इसी गांव में पैदा हुआ था, लेकिन वो इस गांव को, इस घाटी को छोड़ करके बहुत साल पहले चला गया था। और जब शहर गया वहाँ उसने बिजनेस कर लिया और बहुत धनी बन चुका था। लेकिन अब अंतिम समय में वो अपने जीवन के अपने घाटी में लौटने का निर्णय करता है। वो कहता है कि मैं अपने घाटी में आऊँगा, वहीं रहूँगा। तो ये बात जो है वो गांव वाले बात कर रहे हैं कि गैदर गोल्ड बंदा जो यहीं का निवासी था वो कई साल पहले शहर चला गया था, धनी हो गया है और अब ये यहाँ आएगा और यहीं रहेगा। तो ऐसा अफवाह हो गया कि हो ना हो वो व्यक्ति जो बहुत धनी हो गया है वही व्यक्ति इसके चेहरे जैसा व्यक्ति हो, चूँकि बहुत साल पहले गया था, किसी ने देखा नहीं उसके चेहरे को, तो हो सकता है वही हो, क्योंकि भविष्यवाणी भी यही कही गई थी कि वो बहुत धनी होगा, बहुत ज़्यादा लोग उसको जानेंगे, बहुत वो फेमस होगा। तो सोचने लगे लोग कि गैदर गोल्ड ही होगा इसके चेहरे वाला व्यक्ति। समय बीतता जाता है।
बालक जो है उन पत्थरों को निहार रहा था, तभी उसे कुछ आवाज़, कुछ हलचल सुनाई दी। ये लगातार पत्थर को निहार रहा है, उसे कुछ आवाज़ सुनाई दी। ऐसी अफवाह फैल फैली कि गैदर गोल्ड जो है, जो पत्थर के महान चेहरे के समान वाला बंदा दिखता है, वो एक घोड़ा गाड़ी से आ रहा है आज अपने गांव की तरफ। तो सारे के सारे लोग जो हैं वो ये बताते हैं कि इस चेहरे की आ, की तरह जो एक चेहरा है, जो गैदर गोल्ड जिसका नाम है, वो बंदा अब अपने गांव में आ रहा है कई साल के बाद, और वो घोड़ा गाड़ी से आ रहा है। तो एक बंदा वास्तव में घोड़ा गाड़ी से उतरता है और उसका नाम है गैदर गोल्ड। याद रखिएगा गैदर गोल्ड, स्पेलिंग आपको यहाँ लिखा हुआ है, आप यहाँ चेक कर लीजिएगा, ये है गैदर गोल्ड। तो वो बैलगाड़ी से, घोड़ा गाड़ी से उतरता है। उसका चेहरा जो है ना, वो किसी वृद्ध पुरुष की भांति पीली खाल वाला था। लोग उसे पत्थर के महान चेहरे की प्रतिमा मानने लगे। लोग जो है कहने लगे कि नहीं नहीं, यही बंदा ऐसा है जो इसके चेहरे की तरह है। तो यह अफवाह गांव में फैल गई कि गैदर गोल्ड ही है जो इस तरीके का बंदा है। ठीक है, धीरे धीरे समय बीतने लगा। अर्नेस्ट जो था वो भी घाटी की तरफ जाता है, वो देखना चाहता है कि वो बंदा जो है, जो पत्थर की तरह वाला है, क्या वो सच में वैसा ही दिखता है। लेकिन वो बंदा जो है जब देखने जाता है तो उसे लगता है कि नहीं, ये बंदा उस तरीके का नहीं है, क्योंकि ये पत्थर के चेहरे की तरह बिल्कुल इसका चेहरा नहीं लगता है। तो फिर से वो अपने कामों में बिजी हो जाता है। वर्ष बीतते जाते हैं। अब अर्नेस्ट जो है वो नवयुवक हो चुका है, यानी यहाँ पे जो आपको अर्नेस्ट दिख रहा है ना, वो एक नवयुवक हो चुका है। अब वो थोड़ा बड़ा हो चुका है। लोग अभी भी उसे विचारमग्न मुद्रा में पाते हैं। लोग देखते हैं तो देखते हैं कि वो बंदा हमेशा विचारों की दुनिया में खोया हुआ रहता है और प्रतिदिन उसका काम है कि अकेले जा करके उस पत्थर के महान चेहरे को वो एक टक निहारा करता था। सामने बुक ले लेता था, कभी बुक देखता था, कभी पत्थर के चेहरे को निहारता और सोचता कब वो दिन आएगा जब इस पत्थर के चेहरे जैसा कोई इंसान मेरे सामने आएगा, मैं देखूंगा उस महान इंसान को, मैं उससे प्रेम करूंगा, मैं उससे ढेर सारी बातें करूंगा। उसे आश्चर्य था कि उस चेहरे का बंदा, यानी इस बंदे को आश्चर्य था कि पत्थर जैसे चेहरे का बंदा कोई होगा भी कि नहीं होगा, और विलंब क्यों लग रही है उसको आने में। अगर कोई बंदा है जो पत्थर के जैसे चेहरे वाला है तो वो आ क्यों नहीं रहा है। दिन रात बस उसी पत्थर के चेहरे वाले व्यक्ति के बारे में वो सोचा करता। इस समय तक समय इतना बीत गया कि जो गैदर गोल्ड बूढ़ा बंदा जो घोड़े की सवारी करके आया था घोड़ा गाड़ी में, उसकी मृत्यु हो गई। उसके सारे धन सोने जो कमाए थे वो सब खत्म हो गए और पत्थर के चेहरे समान चेहरा बने बगैर ही उसकी मृत्यु हो गई। यानी अब लोगों ने मान लिया कि नहीं नहीं, ये बंदा वैसा नहीं था, क्योंकि कहा गया था कि वो बंदा ऐसा होगा जिसका वैभव दुनिया में होगा, जिसका धन कभी ख़त्म नहीं होगा। इसका तो धन खत्म हो गया, सोना चांदी सब खत्म हो गया, और इसका चेहरा बाद में सच में सही से जब लोगों ने मैच किया तो उस पत्थर के चेहरे जैसा नहीं लगा। तो लोगों ने ये माना कि नहीं, ये बंदा नहीं है, कोई और बंदा होगा जो पत्थर के चेहरे जैसा होगा।
बहुत वर्ष पूर्व, अब ये बातें एक और बात आने लगी गांव में कि बहुत साल पहले उस घाटी का एक अन्य बालक सेना में भर्ती हो गया था। इस तरीके से एक बालक था जो अपने ही घाटी का था, क्योंकि ये कहा गया था कि जो चेहरे वाला व्यक्ति होगा ना वो अपने ही घाटी, अपने ही आसपास के गांव का होगा, कहीं और का नहीं होगा। इसलिए जो बंदा बाहर रहता था उसी के बारे में लोग सोचते थे कि वही होगा इस पत्थर के चेहरे वाला व्यक्ति। तो एक और बालक के बारे में बात आने लगी गाँव में कि एक लड़का था जो गांव का ही था, अपने घाटी का ही था, वो सेना में भर्ती हो गया। तब तक वो भर्ती जब तक रहा, कई साल बीत चुके, वो एक जनरल बन चुका है अब, और युद्ध क्षेत्र में उसे खून और तूफान का तमगा मिला है, यानी कि ब्लड एंड थंडर के रूप में वो प्रसिद्ध हो चुका है, क्योंकि वो जो है सेनाओं पर, अपने विपक्षी सेनाओं पर टूट पड़ता है थंडर की तरफ की तरह, तूफान की तरह, ठीक है। और ब्लड वगैरह जो है यानी कि खून खराबी करता है, यानी कि लोगों का जो है वो कत्लेआम करता है। वो एक तरह से आप कह सकते हो कि वो बहुत खूंखार टाइप का बंदा है, इसलिए उसका नाम जो है वो ब्लड एंड थंडर हो चुका है, जो कि जनरल है। चूँकि अब उसका भी वृद्धावस्था आने वाला है, इसलिए वो अपनी घाटी में लौटने की इच्छा व्यक्त करता है। अब लोग सोचते हैं कि हो ना हो ये बंदा जो आने वाला है, जो जनरल है, वो बंदा जो है वही हो सकता है उस महान पत्थर वाले व्यक्ति के चेहरे के बराबर, क्योंकि ये बंदा भी विख्यात है और इसका नाम जो है वो ब्लड एंड थंडर है, ये प्रसिद्ध है सेना में और ये जनरल है। इसका मतलब है कि जो बंदा आने वाला है वो बंदा जो है वो ही होगा उस पत्थर के समान। अब लोग उसके लौटने पर उसका भव्य स्वागत करने लगते हैं। भीड़ लगाए हुए व्यक्तियों ने गलती से फिर से उसे युग का महान व्यक्ति मान लिया और लोग जो है वो कहने लगे, हाँ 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 बिल्कुल ये पत्थर जैसे चेहरे वाला बंदा है, देखो लिखा है it's the same face exactly, I feel like dancing for joy. यानी कि सब लोग अपने आप में बातें करते हैं कि हाँ ये बंदा वैसे ही दिखता है जैसे उसका चेहरा है, और जब थोड़ा और बूढ़ा होगा तो इसका चेहरा उस पत्थर वाले चेहरे के जैसा ही होगा। अर्नेस्ट जो है ये भी जाता है, ये सोचता है हाँ है तो वैभवशाली, है तो महान, क्योंकि इसका प्रसिद्धि जो है वो बहुत ज़्यादा है सेना में। लेकिन जब वो ध्यान से देखता है तो उसे लग जाता है कि नहीं, ये जो जनरल है ना, जिसका नाम ब्लड एंड थंडर हो चुका है, और ये जो पत्थर है, पत्थर का महान चेहरा, इसके बीच में किसी तरह की समानता दिखाई नहीं दी। उसको लगा कि नहीं, ये बंदा भी पत्थर जैसा नहीं है। उसके हृदय ने उसे आश्वासन दिया कि वास्तविक जो बंदा है वो अभी तक बना नहीं है, अभी वो आएगा, यानी कि अभी वो बंदा पैदा नहीं हुआ है जिस बंदे का चेहरा उस पत्थर के चेहरे जैसा होगा। इस तरीके से ये बंदा बात करते हुए, अर्नेस्ट बात करते हुए वहाँ से चला जाता है। लोग भले मानते हैं कि ये बंदा जो है वो इसके चेहरे जैसा है, बट ये अभी तक नहीं मानता है। तो इस तरीके से ये स्टोरी खत्म होती है, पार्ट वन खत्म होता है। ये क्वेश्चन आंसर मैंने आपके लिए रखा हुआ है, आप ध्यान से देखिएगा।
ये टेक्सचुअल एक्सरसाइज है, पेज नंबर 129 में आपको मिलेगा, जिसमें ट्रू फॉल्स करना है आपको, और ये इसके आंसर है छः के छः के, ठीक है। यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये आपका 130 पेज का पहला क्वेश्चन, इसका आंसर है। आ, ये दो पार्ट में है और ये आंसर भी दो पार्ट में है। ये दूसरा क्वेश्चन है और इसका आंसर है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको आसानी होगी। ये तीसरा क्वेश्चन आंसर है, ये चौथा क्वेश्चन आंसर है, ये पांचवा है, और ये पांचवें के बाद 130 पेज में ही वर्किंग विद लैंग्वेज का क्वेश्चन नंबर वन है और ये इस क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू और नीचे आपका ये आंसर लिखा हुआ है। ये थ्री और थ्री का आंसर नीचे आपने देखा। इस तरीके से इस स्टोरी में जितने भी क्वेश्चन है उसका Solution मैंने दे दिया है। विश्वास करेगा सारे के सारे Solution आपको मिल चुके हैं। स्टोरी को इमेज के माध्यम से समझाया जा चुका है। अगर आपको कोई परेशानी, कोई तकलीफ, कोई सजेशन, कोई सुझाव देना हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं आगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, मस्त रहिए। Thank you for watching the video.